हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग रिव्यू करेंगे Sonyliv की मूवी skylab को। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो skylab ये मूवी कुछ ही दिन पहले Sonyliv पे रिलीज़ हुई थी। और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि ये मूवी हिंदी में अवेलेबल नहीं है। और अगर आप लोगों को कॉमेडी ड्रामास देखना पसंद आते हैं तो आपको ये मूवी डेफिनेटली पसंद आने वाली है। लेकिन एक न्यूट्रल ऑडियंस को ये मूवी कैसी लगेगी, इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर हम इसी कहानी की बात करें तो ये कहानी सेट है 1979 में, जब नासा की सैटेलाइट ख़राब हो गई थी और नासा ने ये कहा था कि ये सैटेलाइट साउथ इंडिया में कहीं गिरेगी और इसी खबर के कारण तेलंगाना के गाँव में काफ़ी पैनिक मच जाता है और इस पैनिक में किस तरह से उस गांव के लोग रिएक्ट करते हैं और उनके साथ क्या-क्या होता है, यही सब इस मूवी की कहानी है। अगर हम इस स्क्रीन प्ले की बात करें तो पर्सनली मुझे इस मूवी का स्क्रीन प्ले काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, क्योंकि जिस तरह से मूवी स्टार्ट होती है हमें बताया जाता है कि गौरी किस तरह की इंसान है, वो किस तरह से राइटर बनना चाहती है और वो अपनी राइटिंग के पैशन को कितने आगे तक लेके जाना चाहती है। वो सब इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा गया है कि हम स्टार्टिंग से ही इस मूवी में कनेक्ट हो जाते हैं और जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फिर जिस तरह से मूवी आगे बढ़ती है अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करना स्टार्ट करती है, हमें अलग-अलग कैरेक्टर से मिलाया जाता है, बताया जाता है कि डॉक्टर किस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, ये सूबेदार किस तरह से रिएक्ट कर रहा है, गौरी किस तरह से रिएक्ट कर रही है, वो सब इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा गया है। ऑल्दो ये पूरी मूवी काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल रहती है और आपको काफ़ी पहले से अंदाज़ा होता है कि मूवी आगे जाके कैसे एंड होने वाली है। इसी कारण से ट्विस्ट एंड टर्न से ज़्यादा उम्मीदें मत करना, लेकिन फिर भी जब भी कोई ट्विस्ट आता है तो वो आप पे उस तरह का इम्पैक्ट डालने में कामयाब रहता है जिस तरह का उसे डालना चाहिए था, क्योंकि हर एक ट्विस्ट को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और प्लेस किया गया है ना कि बस मज़ा आ जाता है। और जहाँ तो बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, तो ये दोनों चीज़ें इस मूवी के हाईलाइट हैं, क्योंकि हर एक कैरेक्टर को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप किया गया है कि हमारा हर एक कैरेक्टर के साथ एक अच्छा खासा कनेक्शन बन जाता है। और जो कैरेक्टर्स के बीच का डायनामिक्स रहते हैं वो भी मैंने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करे हैं। लेकिन अगर हम इस मूवी के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो ये मूवी सबके लिए नहीं है, तो अगर आप लोगों को ये मूवी पसंद ना आए तो समझ जाना कि ये मूवी आपके लिए नहीं है। और जहाँ तो बात है एक्टिंग की, तो नित्या मेनन का काम ज़बरदस्त है और जिस तरह से उन्होंने अपने कैरेक्टर को प्ले करा है ना, बस मज़ा ला दिया है। और बाकी सभी का काम भी मुझे पसंद आया है। और जहाँ तो बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, तो डायरेक्शन कमाल का है, क्योंकि जिस तरह से डायरेक्टर ने इस मूवी को बनाया ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और सच में हम इस मूवी के इमोशंस के साथ बहते चले जाते हैं, जिसके लिए डायरेक्टर की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। और जो एडिटिंग है वो भी मुझे पसंद आई है। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो वो ठीक ठाक है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को कॉमेडी ड्रामास देखना पसंद आते हैं तो आपको ये मूवी डेफिनेटली पसंद आने वाली है। लेकिन अगर आप एक न्यूट्रल ऑडियंस हो तो भी आप इस मूवी को देख सकते हो, आप बोर तो कहीं भी नहीं होंगे। इसलिए मेरी तरफ से तो ये मूवी पूरी तरह से रिकमेंडेड है। और अगर आप लोगों ने ये मूवी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट से बता सकते हैं, या फिर हम इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।